Hello students, R C education hub Bansur द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, कक्षा छह के गणित विषय में हम पढ़ रहे थे प्रश्नावली दस पॉइंट दो, जो थी परिमाप क्षेत्र सॉरी क्षेत्रफल से संबंधित, जिसमें अपन हम क्या कर रहे थे कि वर्गांकित पेपरों पर अगर कोई आकृति बना दी जाती है और उसका हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना होता है तो हम कैसे ज्ञात करते हैं। तो देखिए, इसके स्टार्टिंग जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था, इसके स्टार्टिंग के ग्यारह क्वेश्चन थे, वो बिल्कुल इजी टाइप में है, जिसमें से तीन क्वेश्चन आपको समझाए गए थे, बाकी के अन्य क्वेश्चन आपको स्वयं को हल करने हैं। अब जो थोड़ा सा ये इसके तीन लास्ट के क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा आपको समझने में प्रॉब्लम आएगी, शायद आप स्वयं हल नहीं कर पाते, तो इनको हम मैं हल करा रहा हूं आपको, तो इनको आसानी से अच्छे से समझे। तो देखिए, इसका सबसे पहले एल क्वेश्चन है, ये आकृति बना रखी है और इस आकृति का हमें क्षेत्रफल निकालना है, तो हमें कार्य वही करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, आकृति द्वारा पूरे घिरे गए वर्गों का वर्गों की संख्या निकालेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि दी गई आकृति में दी गई आकृति में पूरे घिरे वर्गों की संख्या ज्ञात करेंगे, वर्गों की संख्या। तो सबसे पहले यहां पर हम देखेंगे कि पूरे घिरे गए वर्गों की संख्या लेंगे। तो देखेंगे यार, देखो पूरे घिरे गए वर्ग कितने हैं, एक ये नजर आ रहा है मैं पूरा पूरा, और दूसरा ये। बाकी अन्य देखेंगे तो देखिए यहां से क्रॉस हो रहा है, ये भी नहीं है, ये भी कट गया है, बाकी अन्य सारे पूरे वर्ग नहीं आ रहे, केवल कितने आ रहे हैं, दो। तो इसलिए पूरे घिरे वर्गों का क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या होगा, दो गुणा एक वर्ग इकाई, क्योंकि एक का क्या हो जाएगा एक वर्ग इकाई, तो दो का दो से गुणा एक, एक से गुणा कर देंगे दो की, टोटल कितना हो गया दो वर्ग इकाई। अब इसमें सेकंड काम हम करेंगे कि आधे से अधिक, कि आकृति द्वारा आधे से अधिक कितने वर्गों को घेरा गया है। तो देखिए, मैं सही के निशान से आपको प्रदर्शित करके चित्र में बता रहा हूं जो पूरे पूरे घिरे वर्ग है, और क्रॉस के निशान से आपको सम, समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि जो आधे से अधिक है। तो देखिए आधे से अधिक में हम काउंट करेंगे तो देखिए कौन कौन सा आ रहा है, एक ये है, दूसरा आपको ये नजर आ रहा होगा, तीसरा ये है, चौथा ये है, पांचवा ये है और छठा ये है। अन्य कोई भाग देखोगे तो देखिए ये वाला आधे से कम है, ये भी आधे से कम है, आधे से ज्यादा भाग इसका उधर चला गया है, इसमें भी ये आधे से कम है, बाकी अन्य भाग आधे से कम है, आधा भी इसमें नहीं है, आप देख सकते हैं।
इसमें आपको नजर आ रहा होगा कि इसमें आधा भाग कोई नहीं है, क्या तो आधे से ज्यादा है या पूरे पूरे हैं या आधे से कम है। तो सेकंड काम, आधे से अधिक घिरे वर्गों की संख्या, आधे से अधिक घिरे वर्गों की संख्या आप देख सकते हैं कितनी आ रही है अपनी, काउंट कर लो, दो दो चार और दो छह। तो देखिए स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया भी था कि यदि वर्गांकित पेपर पर आधे से अधिक वर्ग का भाग आकृति द्वारा घेरा गया है तो ऐसे वर्गों को भी हम पूरा कितना काउंट करते हैं, एक वर्ग लेते हैं। तो यहाँ पर एक वर्ग इकाई मानेंगे एक वर्ग का क्षेत्रफल, तो इसलिए आधे से अधिक घिरे वर्गों का क्षेत्रफल
इसमें आरसीआई एजुकेशन hub
क्या होगा, एक वर्ग को पूरा पूरा मानेंगे तो छह गुणा एक वर्ग इकाई, क्योंकि एक वर्ग का कितना होता है, एक वर्ग इकाई।
रासायनिक गुणधर्म, उनमें तीन
तो देखिए टोटल कितना आ गया, छह वर्ग इकाई।
एच थ्री समूह की प्रतिस्थापन अभिक्रिया,
अब चूंकि मैंने आपको इसमें बताया था, आप देख भी सकते हैं कि कि आकृति द्वारा कोई भी वर्ग आधा घेरा गया नहीं है और अन्य जो शेष रह गए वो सभी आधे से कम है, और आधे से कम को हम क्या कर देते हैं, क्षेत्रफल में सम्मिलित नहीं करते, उन्हें हम छोड़ देते हैं। तो बाकी के अन्य भागों को हम क्या कर देंगे, छोड़ देंगे। तो आते हैं अब क्या करते हैं, आकृति का कुल क्षेत्रफल निकाल देते हैं। आकृति का
अन्य अभिक्रिया
अनुमानित
अन्य अभिक्रियाओं में बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट के अंदर
कुल क्षेत्रफल, तो कुल क्षेत्रफल निकालेंगे तो देखिए दो तो ये है, दो वर्ग इकाई तो पूरे वाला और छह वर्ग इकाई आधे से अधिक, टोटल कितना आ गया, आठ वर्ग इकाई।
जल के अणु का
तो इस तरह से इस आकृति का क्षेत्रफल कितना आ गया है, आठ वर्ग इकाई आ गया है। क्लियर है, समझ गए होंगे इसको। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
वहां से जल का अणु बाहर निकल जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में भी सेम ऐसे ही प्रोसेस है। देखिए कौन सा क्वेश्चन है नेक्स्ट, एम। एम की बात करेंगे। एम में देखिए आपको एक पत्ती सी नजर आ रही है, इसमें भी अपन सेम वही प्रोसेस अपनाएंगे जो अपने एल में अपनाया है कि दी गई आकृति में पूरे घिरे वर्गों की संख्या,
डाई एथिल ईथर की जो वाष्प है, ईथर वाष्प इसको क्या करेंगे, A L O three alumina
तो पूरे घिरे वर्गों की संख्या इसमें काउंट करेंगे तो देखिए कौन कौन से हैं।
आपके प्रवाहित
एक आपको ये नजर आ रहा होगा, दूसरा ये है, तीन, चार, पांच और ये छह।
एक हाइड्रोजन यहाँ से, जैसे आप डाई
टोटल कितने नजर आ रहे हैं इसमें? छह वर्ग पूरे घिरे हुए हैं।
एल्फा हाइड्रोजन यहाँ से निकलेंगे,
कितनी आ गई टोटल? छह।
कैसे टूटेगा आपको पता है, यहाँ से टूटेगा, यहाँ पे क्या आएगा माइनस, यहाँ पे क्या आएगा प्लस।
तो पूरे घिरे
सी एच थ्री जो है इसको अल्फा हाइड्रोजन
वर्गों का
यहाँ से बॉन्ड टूटेगा, यहाँ पे माइनस, यहाँ पर आएगा।
क्षेत्रफल,
इसी प्रकार से यहाँ पे
तो पूरे घिरे वर्गों का क्षेत्रफल निकालेंगे तो वही प्रोसेस है, छह गुणा एक वर्ग इकाई,
क्या माइनस तो इसको कैसे लिखोगे आप, यहाँ माइनस ये
कितना आ जाएगा? छह वर्ग इकाई।
प्लस, और यहाँ का ये बाहर निकल इसमें बाहर निकल जाएगा यहाँ से एच,
सेकंड स्टेप अपना आधे से अधिक, आधे से अधिक में देखेंगे तो देखिए काउंट करें आधे से अधिक, आप ये देख सकते हैं एक क्रॉस से दिखा देंगे इसको, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और एक आठ।
क्या बन जाएगी, एथीन बन जाएगा। ये पहले डाइएथिल ईथर की एल्यूमिनियम A L O three के साथ
टोटल कितने वर्ग हैं? आठ वर्ग हैं जो आधे से अधिक भाग जिनका घिरा हुआ है आकृति के द्वारा।
कर रहे हैं यहाँ से
और आधे से अधिक को भी हम कितना काउंट करेंगे? पूरा ही मानेंगे।
के साथ अभिक्रिया
आधे से
रिएक्शन पढ़ रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया
अधिक घिरे वर्गों की संख्या,
के साथ अभिक्रिया
तो हमने यहाँ पे देख लिया आधे से अधिक कितने आ रहे हैं टोटल? आठ वर्ग।
कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ क्या होता है, देखिए
तो इसलिए आधे से अधिक
डाइएथिल ईथर लेंगे आप C H three C H
घिरे
two C H C H two.
वर्गों का
Carbon monoxide का फॉर्मूला होता है सी ओ सी ओ क्या बोलते हैं, कार्बन।
क्षेत्रफल, तो आधे से अधिक वाले को भी अपन क्या मानते हैं? पूरा मान के लेके चलेंगे। आठ गुणा एक वर्ग इकाई, तो टो, टो, टोटल कितना आ गया?
इसकी प्रेजेंस में B N
आठ वर्ग इकाई। अब इसमें हम देख लेते हैं कोई भाग क्या आधा भी घिरा हुआ है, तो आप देखेंगे कि अन्य जो भाग बच गए हैं, जो रह गए हैं, वो सब आधे से कम है।
B N
आप देख भी सकते हैं डायग्राम में, ये देखिए ये सभी भाग जो हैं वो आधे से कम है, कोई भी भाग आधा नहीं है। और आधे से कम वाले भाग को हम क्या कर देंगे? छोड़ देंगे, क्षेत्रफल में सम्मिलित नहीं करेंगे। तो हमारे पास जो क्षेत्रफल के लिए संबंधित जो भाग थे वो आ चुके हैं। अब इस आकृति का कुल क्षेत्रफल हम ज्ञात कर लेते हैं। तो आता है
C double bond
आकृति का
बन जाएगा C H two C H. देखो ये एच
अनुमानित
कौन सा कंपाउंड बन जाएगा यहाँ से एच।
कुल क्षेत्रफल।
कुल क्षेत्रफल के लिए क्या करेंगे, इनको जोड़ देंगे आपस में, छह प्लस आठ बराबर चौदह वर्ग इकाई। तो इस तरह से इस आकृति का कुल क्षेत्रफल कितना आ गया है, चौदह वर्ग इकाई आ गया है। समझ रहे होंगे आप इस क्वेश्चन को। फिर एक लास्ट इसका एन भाग और रह रहा है, इसको भी हम हल करते हैं। बाकी देखिए ये वर्डिंग ऐसे कैसे यूज होने वाली है, तो हम केवल यहाँ पे इसको ही रफ कर देते हैं। क्यों? क्योंकि ये वाली लाइनें सेम ऐसे यूज करेंगे वहां पे भी, तो यहाँ पे इनको मिटा देते हैं केवल और सेम यही भाग हल कर लेंगे। देखिए बात करते हैं कौन सा क्वेश्चन आ गया अब, एन भाग। एन क्वेश्चन में सबसे पहले देखते हैं पूरे घिरे गए वर्गों की संख्या। तो देखिए एन क्वेश्चन में पूरे घिरे गए वर्गों की संख्या काउंट करते हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच तो एक ही लाइन में ही है। फिर देखिए छह, सात, आठ, नौ और एक दस। आप देख सकते हैं इस आकृति में कुल पूरे घिरे गए वर्ग कितने हैं, दस है। तो पूरे घिरे गए वर्गों की संख्या हम कितनी लिख देते हैं यहाँ पे, दस। फिर इसलिए पूरे घिरे गए वर्गों का क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, दस गुणा एक वर्ग इकाई।
वायु में प्रकाश युक्त ज्वाला
तो टोटल दस का कितना आ गया, दस वर्ग इकाई।
वायु में
क्लियर है? देखिए टोटल कितने थे पूरे पूरे घिरे गए वर्ग, दस, तो दस का कितना आ गया, दस वर्ग इकाई। अब सेकंड काम अपना क्या रहेगा, आधे से अधिक घिरे वर्गों की संख्या। देखिए काउंट कीजिए, एक ये है, दूसरा ये है, दो, एक ये तीन, चार, पांच, छह, सात और एक ये आठ। टोटल कितने हैं, आठ वर्ग हैं जो आधे से अधिक घिरे हुए हैं। आप देख भी सकते हैं यहाँ पे, तो आधे से अधिक घिरे हुए वर्गों की संख्या कितनी आ गई, आठ। और इसका हम जब क्षेत्रफल निकालेंगे तो इसको एक पूरा वर्ग मानते हुए चलेंगे, तो आठ गुणा एक वर्ग इकाई,
एलुमिना
तो कितना आ गया, आठ वर्ग इकाई। किसका आ गया, आधे से अधिक घिरे हुए वर्गों का क्षेत्रफल टोटल कितना आ गया है, आठ वर्ग इकाई। बाकी इसमें फिर हम इसमें भी चेक करते हैं कि क्या कोई भाग आधा घिरा हुआ है, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो शेष भाग रह गए हैं ये सभी आधे से कम है और इनको हम क्या करेंगे, क्षेत्रफल में सम्मिलित नहीं करेंगे, छोड़ देंगे। तो हमें जो जो भाग क्षेत्रफल में चाहिए वो वो आ गए। तो अतः आकृति का अनुमानित कुल क्षेत्रफल निकालेंगे तो दस प्लस आठ, दस तो पूरे घिरे गए वर्गों का था और आठ आधे से अधिक, तो टोटल कितना क्षेत्रफल आ गया है, अठारह वर्ग इकाई।
तो इस तरीके से हम इसका एन भाग हल कर दिया है। तो आशा करता हूं आपको ये क्वेश्चन आशा अच्छे से समझ में आए होंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में अध्ययन करेंगे। Thank you.